Hello friends, welcome to SM STUDY GURU. I am Mansaram Verma और आप देख रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से science के 25 क्वेश्चंस का practice set जो कि lowerpcs 2019 परीक्षा के लिए प्रिपेयर किया गया है। इसमें मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं और ये practice set नंबर 10 है। इसी के साथ जो मैंने बताया था कि आप लोगों के साथ 10 practice set सॉल्व करवाऊंगा, तो 10 practice set यहाँ पे कंप्लीट होंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और लास्ट में कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियोस आपको कैसे लगे। स्टार्ट करते हैं अपने पहले प्रश्न से। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है? शब्द और अर्थ। यहाँ पे शब्द लिखे हुए हैं और इनके अर्थ हैं। आपको बताना है कौन सी जोड़ी सुमेलित है। तो कौन सी जोड़ी सुमेलित है, सभी लोग आंसर करें। सब्जी के लिए काम आने वाले पौधों को के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो इसका अध्ययन बताना है। दोनों प्रश्नों के सही आंसर सभी लोग कमेंट में कमेंट करें जल्दी से। अब तक आप लोगों ने जितना भी पढ़ा है सब कुछ बस रिवाइज करिएगा, कुछ नया मत पढ़िएगा। एक दिन का समय है, बस एक दिन में आप जो भी करना है आपको करिए, लेकिन बस नया कुछ मत ट्राई करिएगा। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा 76 का ए ऑप्शन। ए ऑप्शन बिल्कुल सही सुमेलित है। लेक्सिकोग्राफी होता है शब्दकोश का संकलन। अगर हम फिलोस फिलोलॉजी का बात करें तो फिलोलॉजी होता है भाषा की संरचना एवं विकास के एवं इतिहास का अध्ययन करते हैं इसमें। एंटमोलॉजी, एंटमोलॉजी में कीटों का अध्ययन किया जाता है। आइकोनोग्राफी, आइकोनोग्राफी में किया जाता है प्रतिमाओं या चित्रकला का अध्ययन किया जाता है। तो क्लियर हुआ इस ये प्रश्न। और इस प्रश्न से कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपके एग्जामिनेशन में, तो सबको ध्यान में रखना है जितना भी एक्सप्लेनेशन है। नेक्स्ट है सब्जी के लिए काम आने वाले पौधों के अध्ययन को कहते हैं, तो इसको कहते हैं ओलरीकल्चर। ओलरीकल्चर कई बार एग्जाम में आ चुका है, ओलरीकल्चर। डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है विटीकल्चर के द्वारा निम्नलिखित में से कौन एक उत्पादित होता है? 78 का सही आंसर सभी लोग करें। और नेक्स्ट प्रश्न है कीट संवर्धन क्या है? कीट संवर्धन क्या है, दोनों को बताना है। तो आप लोगों ने सही आंसर कर लिया होगा। 78 का डी ऑप्शन जिन्होंने किया है बिल्कुल सही कर रहे हैं, डी ऑप्शन सही होगा। अंगूर, अंगूर इसका बिल्कुल सही आंसर है। विटीकल्चर में अंगूर की खेती होती है। नेक्स्ट है कीट संवर्धन क्या है? तो कीट संवर्धन कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान है, कीट संवर्धन कहते हैं इसको। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो वर्मी कल्चर, वर्मी कल्चर में प्रयुक्त वर्म होता है, तो इसको बताना है। 80 का सही आंसर सभी लोग करें। अर्थवार्म इसका सही आंसर होगा, अर्थवार्म, अर्थवार्म इसका सही आंसर है।
नेक्स्ट प्रश्न है, जेरेंटोलॉजी निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? जेनेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन है? और जो लोग नए हैं, जो लोग नए हैं एक बार playlist देख लें, क्योंकि वहाँ पचास वीडियो करवाए गए हैं, पचास वीडियो practice set करवाए गए हैं। और अब एक दिन का जो भी समय बचा है आपके पास, जो भी बारह पंद्रह घंटे हैं, उसमें केवल केवल practice set जरूर देख के जाइएगा, क्योंकि कैसे प्रश्न बनेंगे ये एक आपको आइडिया भी हो जाएगा और अच्छे से आप कर पाएंगे वहाँ पे। तो इक्यासी और बयासी का सही आंसर आप लोगों ने कर लिया होगा। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। वृद्ध, वृद्ध लोग जो होते हैं उनके बारे में जो भी जानकारी होती है, जो भी अध्ययन होता है, वो जेरेंटोलॉजी के माध्यम से किया जाता है। जेनेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन होता है? तो बयासी का सही आंसर डी ऑप्शन होगा, अनुवांशिकता और विचरण, अनुवांशिकता और विचरण, जेनेटिक्स। नेक्स्ट प्रश्न है, वृद्धावस्था एवं काल प्रभावन के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विधा को कहते हैं, क्या कहते हैं? और नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा लवण मानव हड्डियों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? दोनों प्रश्नों का सही आंसर सभी लोग जल्दी जल्दी करते रहें। पचास वीडियो जरूर देख लीजिएगा, playlist एक बार जरूर चेक करिएगा, जो भी वीडियोस आपको देखने हैं सभी सब्जेक्ट के विद एक्सप्लेनेशन करवाए गए हैं, तो उनको एक बार देख कर जाइए। समय बहुत कम है, बस आपको क्या करना है, अच्छे से नींद लेना है और अच्छे से सो करके एकदम माइंड को रिफ्रेश करके एग्जाम में जाइए और दो घंटे में एक बेहतर प्रदर्शन करके आइए जो कि इतिहास रचने वाला हो। तो तिरासी और चौरासी का सही आंसर आप लोगों ने कर लिया होगा। जेरेंटोलॉजी, जेरेंटोलॉजी बिल्कुल सही आंसर है। वृद्धावस्था एवं काल प्रभावन के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विधा को जेरेंटोलॉजी कहते हैं। अगर हम यहाँ पे ओंकोलॉजी की बात करें तो ओंकोलॉजी होती है चिकित्सा विज्ञान। चिकित्सा विज्ञान के अंतर्गत इसमें कैंसर, कैंसर नामक जो बीमारी होती है उसका अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट हम टेरो-, टेरेटोलॉजी की बात करें तो टेरेटोलॉजी में शारीरिक विकास में आने वाली असामान्यताओं का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट लिखा हुआ ऑर्निथोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी में जो पक्षियाँ हो-, पक्षी होते हैं, पक्षियों का अध्ययन किया जाता है इसमें। और नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से लवण कौन सा लवण है हड्डियों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो चौरासी का आंसर आप लोगों ने कर लिया होगा, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, कैल्शियम फास्फेट, कैल्शियम फास्फेट इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, ये सब प्रश्न कई कई बार करवाए जा चुके हैं, जिन्होंने पूरा फॉलो किया है उनको बहुत ही अच्छे से ये क्वेश्चंस आ रहे होंगे। और 25 क्वेश्चंस है, 25 में से मैं तो कह रहा हूँ 25 आप सही करके आएंगे एग्जामिनेशन में। मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? 85 का सही आंसर आप लोग बताइए। ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, बारह, बारह जोड़ी जो है पसलियां होती हैं, यानी कि 24, 24 टोटल होती हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी। और नेक्स्ट प्रश्न है, शल्य क्रिया में आर्थोप्लास्टिक क्या है? आर्थोप्लास्टी आप लोगों ने सुना होगा, तो इसके बारे में बताना है। और मनुष्य में के शरीर में पैर की हड्डी क्या होती है? तो दोनों ऑप्शन आपके समक्ष हैं, सभी लोग आंसर करिए। 96 का सही आंसर होगा ठोस होती है। ठोस होती है यानी कि ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। और एक बार और बता देता हूँ कि एक हड्डी होती है फीमर, फीमर हड्डी होती है, जांघ की हड्डी होती है, वो शरीर की सबसे लंबी सबसे भारी हड्डी होती है, तो इसको भी आपको लर्न रखना है। और जो फीमर के नीचे वाली हड्डी होती है उसका नाम होता है टीबिया और फेबुला, दो हड्डियां होती हैं, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, शल्य क्रिया में आर्थोप्लास्टी क्या है? तो आर्थोप्लास्टी क्या है? सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। कूल्हे का जो होता है ट्रांसप्लांटेशन, उसको हम कहते हैं कूल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन, यानी हिप ज्वाइंट जो होता है उसका रिप्लेसमेंट होता है। शल्य क्रिया में आर्थोप्लास्टी का मतलब यही होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रत्यस्थ एलास्टिक ऊतक टिश्यू जो हड्डियों को एक साथ पकड़े रहते हैं उन्हें क्या कहते हैं? और नेक्स्ट है, दांतों पर जमी परतें बनी होती हैं। दोनों प्रश्नों का सही आंसर सभी लोग करिए। आप लोग जो भी नए हैं एक बार जा कर के playlist पर देखें और चैनल पर विजिट करें, उनको बहुत ही अच्छे से बहुत ही कम समय में बहुत अच्छी जानकारी देने की कोशिश की गई है। तो चैनल पर सभी सब्जेक्ट के वीडियोस पड़े हैं, आप लोग ज़रूर एक बार विजिट करके देखिएगा। 98 का सही आंसर लिगामेंट होगा। लिगामेंट यानी कि स्नायु, स्नायु बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, दांतों पर जमी परतें बनी होती हैं, तो 99 का सही आंसर होगा डी, भोजन के कण थूक, मुंह अम्ल और बैक्टीरिया से। अगर हम इसमें और इम्पोर्टेंट बात करें तो जो मुंह अम्ल में लार होती है, लार, लार से स्रावित होने वाले एंजाइम का नाम होता है टाइलिन, टाइलिन इसको करना है। और लार का पीएच क्या होता है? पीएच होता है सेवन, सेवन होता है लार का पीएच, और यह अम्लीय होता है, तो इसको भी ध्यान में रखिए। नेक्स्ट प्रश्न है, नाखून काटते समय दर्द नहीं होता क्योंकि? ऑप्शन आपके सामने है, सभी लोग आंसर करेंगे। और भी जितने भी वीडियो हैं बहुत ही आराम से बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है सभी में, और मैं नहीं चाहता हूं कि आप लोगों का समय थोड़ा भी ज़ाया हो, क्योंकि जो भी 8-10 घंटे बचे हैं आप इनको अच्छे से यूटिलाइज करिए और बेहतर प्रदर्शन करके आइए 2 घंटे में। तो 100 नंबर का सही आंसर होगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। नाखून मृत कोशिकाओं के द्रव्य द्वारा बने होते हैं जिनमें रक्त संचरण नहीं होता है, तो ये सही होगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो प्रश्न है, अस्थि एवं दंत निर्माण निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता होती है? तो जो हड्डियां होती हैं और दांत, ये किससे निर्माण होता है इनका? तो आप लोग ऑप्शन देख लीजिए, सभी लोग सही आंसर कर लिए होंगे।
डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। कैल्शियम और फास्फोरस, जो हड्डियाँ होती हैं और दांत होते हैं वो जो है कैल्शियम और फास्फोरस से बने होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पौष्टिक तत्व अस्थि एवं दांतों के निर्माण एवं मजबूती के लिए आवश्यक नहीं है? और नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? अगर तीसरे प्रश्न की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग है? तो तीनों प्रश्नों का सही आंसर सभी लोग जल्दी जल्दी करते रहिए। वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि तीस सितंबर, तीस सितंबर का जो फर्स्ट शिफ्ट का पेपर होगा उसके एक्सप्लेनेशन के साथ हम जो है आपको बताएंगे कैसा पेपर रहा, कैसा रिव्यू रहा बच्चों का, सब कुछ बताएंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब रखिए, नोटिफिकेशन का बेल आइकन आप प्रेस कर लीजिए जिसके तुरंत नोटिफिकेशन आए और आप अपडेट हो पाएँ। तो 102, 103 और 104 का सही आंसर आप लोगों ने कर लिया होगा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, फ्लोरीन, फ्लोरीन बिल्कुल सही है। पौष्टिक तत्व अस्थि एवं दांतों के निर्माण एवं मजबूती के लिए आवश्यक नहीं होता है, फ्लोरीन बिल्कुल आवश्यक नहीं होता है, फास्फोरस, आयोडीन, कैल्शियम आवश्यक होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार आते हैं? तो इस प्रश्न का सही आंसर सी होगा, बीस। बीस ऐसे दांत होते हैं जो दो बार आते हैं, यानी कि एक को हम कहते हैं दुग्ध के दांत, तो दूध वाले दांत जो होते हैं वो गिर के फिर जो है दोबारा आते हैं, तो बीस दांत ऐसे होते हैं हमारे। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग है? दृढ़ भाग, तो इसको बताना है रिजिड, रिजिड पार्ट कौन सा है? 104 का सही आंसर बी ऑप्शन जिन्होंने किया है बिल्कुल सही है। दंतवल्क, दंतवल्क किसको कहते हैं? दंतवल्क को इंग्लिश में आप लोग जानते होंगे इनेमल कहते हैं, इनेमल। तो सबसे कठोर पार्ट होता है इनेमल। नेक्स्ट प्रश्न है, मानव शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशियां कहाँ होती हैं? तो 105 का सही आंसर आप लोग करिए जल्दी से। जो एग्जाम में जो 25 क्वेश्चंस ये हैं, ये आप ज़्यादा से ज़्यादा सात मिनट में करिएगा, सात से आठ मिनट इनको टाइम दीजिएगा। हिंदी और science, यहाँ से जो भी टाइम बचेगा आपको रीजनिंग और मैथ के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, तो आप यहाँ से समय को बचाइएगा। जो प्रश्न आ रहे होंगे उन, उनको ही करना है, एक्यूरेसी का विशेष ध्यान रखना है क्योंकि निगेटिव मार्किंग है और कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। तो 105 का सही आंसर आप लोगों ने कर लिया होगा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। जबड़े, जबड़े में मानव शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशियां कहाँ की होती हैं? तो जबड़े की होती हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, यहाँ पे लिखा हुआ है सूची वन है और सूची टू है, यहाँ से आपको मैच करना है।
आपको अगर क्लियर नहीं दिख रहा है तो मैं बता देता हूँ कि लिखा है फर्स्ट जो ए लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है ब्रेस्ट बोन यानी कि उरोस्थि। नेक्स्ट है जन्युक कॉलर बोन इसको कहते हैं। नेक्स्ट है जानुफलक नी नी कैप होता है और शोल्डर ब्लेड होता है यानी कि स्कंध फलक, और इसको मैच करना है कैल्विकल, पटेला, स्कैपुला और स्टर्नम। तो ये क्वेश्चंस हम पहले भी करवा चुके हैं। तो जिन्होंने practice set लगातार देखे हैं वो आसानी से इन प्रश्नों को कर पा रहे होंगे, क्योंकि ये रिवीजन सीरीज है, इसमें 25 क्वेश्चंस हैं और सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं, बिल्कुल एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं। तो हम बता देते हैं डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। डी ऑप्शन यानी कि चार एक दो तीन, चार एक दो और तीन, यानी कि हम अगर ब्रेस्ट बोन की बात करें तो ये इसका नाम होता है स्टर्नम। स्टर्नम बिल्कुल सही आंसर है। कॉलर बोन का नाम होता है कैल्विकल, कैल्विकल इसका सही होगा ऑप्शन ए वाला जो है ये। और नेक्स्ट है नी, नी कैप, नी कैप का नाम होता है पेटे, पटेला, पटेला होता है नी कैप। अगर हम बात करें शोल्डर, शोल्डर ब्लेड की बात करें तो शोल्डर ब्लेड होता है स्कैपुला, स्कैपुला थ्री वाला। तो इस प्रकार डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, चार एक दो तीन। और नेक्स्ट प्रश्न होगा, प्रश्न है मानव शरीर के, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है। नेक्स्ट है लार निम्न में से किसके पाचन में सहयोग करती है। और नेक्स्ट है जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ है। 107, 108, 109 का सही आंसर आप लोग जल्दी जल्दी करिए, कमेंट करके बताइए जल्दी से। 107 का सही आंसर बताते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन यानी कि छोटी आंत, इसका सही आंसर होगा। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग से हो, संपन्न होता है? तो छोटी आंत यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न है लार निम्न में से किसके पाचन में सहयोग करता है? तो 108 का सही आंसर ऑप्शन ए होगा स्टार्च, स्टार्च के पाचन में मदद करता है। अगर लार में बात करें एंजाइम की तो इमाइलेज एंजाइम होता है, कौन सा? इमाइलेज, तो इसको भी आपको लर्न रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ है। तो 109 और 110 प्रोटीन एवं वसा दोनों की प्रचुरता होती है। दोनों प्रश्नों का सही आंसर आप लोग सही सही करिए। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, एंजाइम। एंजाइम जो होते हैं जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने के लिए काम होते हैं, यानी कैटालिस्ट होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है प्रोटीन एवं वसा दोनों की प्रचुरता होती है। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा और इसी के साथ ही लास्ट प्रश्न होगा। 25 क्वेश्चंस यहाँ पे कंप्लीट होंगे। आप जाइए एग्जाम में एकदम फोड़ फाड़ के आइए, एकदम एग्जाम को अच्छे से करके आइएगा।
तो 110 का सही आंसर होगा बी ऑप्शन, मूंगफली इसका सही आंसर है। प्रोटीन एवं वसा दोनों की प्रचुरता सबसे ज़्यादा होती है मूंगफली में। तो इस प्रकार 25 क्वेश्चंस कंप्लीट हुए और इसी के साथ 10 practice set सक्सेसफुली मैंने कंप्लीट करवाए। आप लोगों को वीडियो कैसे लगे, आपको नेक्स्ट कौन से एग्जाम की तैयारी करनी है, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट।